प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शिमला पहुंच गए हैं। वहां पर उनका आज पूरे दिन कार्यक्रम है। सीधे आपको वहीं की तस्वीरें दिखा देते हैं। प्रधानमंत्री का काफिला इस वक्त पुष्प वर्षा उनके काफिले पर की जा रही है। गरीब कल्याण सम्मेलन में शिरकत करेंगे प्रधानमंत्री मोदी।
pm kisan yojana इसी महीने किसानों के खाते में आएगी 13वीं किस्त, जान ली ये बात, नहीं तो अटक सकता है पैसा। जी हाँ किसान भाइयों, pm kisan yojana की अगली किस्त यानी कि 13वीं किस्त आपके खाते में इसी महीने ट्रांसफ़र की जाएगी। लेकिन इसको लेकर बहुत बड़ा अपडेट सामने निकल कर आ रहा है। इन बातों का विशेष ख्याल रखा जाए, वरना pm kisan yojana की अगली किस्त से आप वंचित रह जाएंगे। आइए जानते हैं कौन-कौन सी बातें हैं। pm kisan yojana यानी प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana, यदि आप इसके लाभार्थी हैं तो आगे की खबर आपके काम की है। जी हाँ, यह योजना केंद्र की मोदी सरकार चलाती है, जिसका लाभ किसानों को लाभ पहुंचाना है। किसानों की स्थिति को बेहतर कराने के उद्देश्य से केंद्र की मोदी सरकार ने किसानों की आर्थिक दशा को सुधारने के लिए pm kisan yojana की शुरुआत की। अब तक केंद्र की मोदी सरकार ने किसानों के खाते में 12 किस्तें डाल चुकी है। वहीं अब किसानों को 13वीं किस्त का बेसब्री से इंतजार है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana के तहत सालाना छह हजार रुपये किसानों को उनके बैंक खाते में डायरेक्ट ट्रांसफर किए जाते हैं। ये पैसे 4 महीने के अंतराल में दो दो हजार रुपये की 3 किस्तों में किसानों के बैंक खाते में केंद्र की मोदी सरकार ट्रांसफर करती है। 12वीं किस्त जारी होने के बाद अब किसान 13वीं किस्त का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। उससे पहले आपको कुछ बातों का ख्याल रखने की जरूरत है। यदि किसानों को इस योजना का लाभ लेना है तो कुछ गलतियों से बचने की जरूरत है, जिसकी वजह से आपके पैसे अटक सकते हैं। आइए जानते हो कौन-कौन सी गलतियां हैं जिसको आपको जल्द से जल्द सुलझा लेनी है। यदि आप चाहते हैं कि 13वीं किस्त आपके पास बिना रुकावट के आपके खाते में ट्रांसफ़र कर दी जाए तो इसके लिए आपको अपनी ई के वाई सी अपडेट करवा कर रखनी है। यदि आप ये नहीं करवाते हैं तो आपके पैसे अटक सकते हैं। वहीं अगर आप pm kisan yojana के आधिकारिक पोर्टल यानी कि P M Kisan D O V dot in पर जाएंगे या फिर आप अपने नज़दीकी सी एस सी सेंटर यानी कि जन सेवा केंद्र पर भी जाकर अपनी ई के वाई सी अपडेट करवा सकते हैं। यदि आप चाहते हैं कि आपको किस्त का लाभ लगातार यानी कि अगली किस्त भी आपको खाते में सफलतापूर्वक मिलती रहे तो इसके लिए आपको भूलेख सत्यापन करवाने की ज़रूरत है। जल्द से जल्द आप अपने लेखपाल से मिलकर भूलेख सत्यापन का कार्य करा लें। यदि आपको 12वीं किस्त का लाभ मिला है तो ऐसे में कोई चिंता की बात नहीं है। यदि 12वीं किस्त का लाभ नहीं मिला तो ऐसा कराने की आपको ज़रूरत है। आइए अब जानते हैं कि 13वीं किस्त आपके खाते में कब तक ट्रांसफ़र की जा सकती है। यह चर्चा हो रही है कि 12वीं किस्त किसानों के खाते में ट्रांसफ़र कर दी गई है, ये बात तो आपको पता है। अब बता दें कि किसान लाभार्थी जो है 13वीं किस्त का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो दिसंबर महीने यानी कि इसी महीने आपके खाते में 13वीं किस्त के पैसे ट्रांसफ़र किए जा सकते हैं। हालांकि इसको लेकर अभी तक आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है।